मैं आप सब का रदय से आभार व्यक्तर करता हूँ मैंने टीवी पर देखा कि आप लोगों ने लाखों दीप जलाए आपका ये प्यार आपका ये अपनापन ये मेरी बहुत बड़ी अमानत है ये आपका अस्ने आपके अश्रिवाद मुझे निरंतर उर्जा देते रहते हैं मैं जितना आप सब का अभार व्यक्तर करू उतना कम है बाई और बहनों बिते कुछ दिनों में मुझे देश के अनेक तिर्थों की आत्रा करने का अश्र मिला है अयोध्या में भव्य आयोजन के बाद मैं अब यहां मा कामाख्या के द्वार पर आया हूँ आज मुझे यहां मा कामाख्या तो यह देश और दुनिया भर से आने वाले मा के भक्तों को असीम आनंद से भर देगा मा कामाख्या दिविय लोग परियोजना के पुरा होने के बाद हर साल और ज़्यादा स्रध्धानू यहां आकर दर्शन कर सकेंगे और मैं देख रहा हूँ कि मा कामाख्या के दर्शन के संख्या जितनी ज़्यादा बढ़ेगी उतना ही पूरे नौर्थिस में यह टूरिजम का प्रवेश द्वार बन जाएगा जो भी यहां आएगा पूरे नौर्थिस के टूरिजम के और बढ़ेगा एक प्रकार से यह उसका प्रवेश द्वार बन जाने वाला है इतना बड़ा काम इस दिव्य लोक के साथ जुड़ा हुआ है महिम्मता जी और उनकी सरकार की इस शांदार प्रोजेक के लिए सराना करता हूँ साथियों हमारे तीर्थ हमारे मंदीर हमारी आस्ता के स्थान यह सिर्फ दर्सन करने की ही स्थली है ऐसा नहीं है यह हजारों वर्षों की हमारी सब्विता की यात्रा की अमीट निशानिया है भारत ने हर संकट का सामना करते हुए कैसे खुद को अटल रखा यह उसकी साक्षी है हमने देखा है कि एक समय में जो सब्विताएं बहुत समुर्द हुआ करती थी आज उनके खंड़हर ही बचे है दुर्भाग्य से आजादी के बाद जिनोंने लंबे समय तक देश में सरकारे चलाई वो भी आस्ता के इन पवित्त्र स्थानों का महत्व समझ नहीं पाए उन्होंने राजनीति इगलाब के लिए अपनी ही संस्क्रिती अपने ही अतीत पर शर्मिंदा होने का एक ट्रेंड बना दिया था कोई भी देश अपने अतीत को ऐसे मिटा कर ऐसे भुला कर अपनी जड़ों को काट कर कभी विख्षित नहीं हो सकता मुझे संतोज है कि बीते दस वर्षों में अब भारत में स्थीतियां बदल गई है भाजपा की डबल एंजिन सरकार ने विकांस और विरासत को अपनी नीती का हिस्सा बनाया है इसका परणाम आज हम असम के अलग अलग कौनों में भी देख रहे हैं असम में आस्ता अध्यात्मा और इतिहास से जुड़े सभी स्थानों को आदुनिल सुविधाओं से जोड़ा जा रहा है विरासत को संजुने के इस अभ्यान के साथ ही विकांस का अभ्यान भी उतनी ही तेजी से चल रहा है बीते दस वर्सों को देखो आयायम जैसे संस्तानों को उसका नेटवर्क पूरे देश में फैलाया है बीते दस वर्सों के दोरान देश में मेडिकल कॉलेज की संख्या करीब करीब दबल हो चुकी है असम में भी भाजपा सरकार से पहले छे मेडिकल कॉलेज थे आज बारा मेडिकल कॉलेज है असमाच नौर्थ इस्ट में कैंसर के इलाज का एक बहुत बड़ा केंद्र बन रहा है साथियों देश वासियों का जीवन आसान हो ये हमारी सरकार की प्रात्विकता रही है हमने चार करोड से अधिक गड़ी परिवारों के पक्के घर बनाए है हमने घर घर पानी घर घर बिजली पहुंचाने का अभियान भी चलाया है उजवला योजना ने आज असम की लाखो बहनों बेटियों को दुएं से मुक्ती दी है स्वच्छ भारत अभियान के तहट बने सौचाने उन्हें असम की लाखो बहनों बेटियों की गरीमा की रक्षा की है साथियों विकास और विरासत पर हमारे इस फोकस का सीधा राब देश के नौजवानों को हुआ है आज देश में परियटान और तिर्थ यात्रा को लेकर उत्सा बढ़ रहा है काशी कोरिडोर बनने के बाद वहां रिकॉर्ड संख्या में स्रद्धालू पहुंत रहे है बीते एक वर्ष में साड़े आठ करोर लोग काशी गए पाँच करोर से अधिक लोगों ने उज्जेन में महा काल महा लोग के दर्शन किये 19 लाग से अधिक लोगों ने केदार धाम की यात्रा की है अयोध्या धाम में प्राण प्रतिष्टा को अभी कुछी दिन हुए है बारा दिन में ही अयोध्या में 24 लाग से जादा लोग दर्शन कर चुके मा कामा क्या दिव्या लोग बनने के बाद यहां भी हम ऐसा ही द्रश्य देखने वाले हैं साथियों जब तीर से यात्री आते हैं स्रद्धनु आते हैं तब गरीब से गरीब भी कमाता है रिक्से वाले हो टैक्सी वाले हो होटेल वाले हो रेडी पट्री वाले हो सभी की आमदनी बढ़ती है इसलिए इस वर्ष के बजेट में भी अपने परियटन पर बहुत बल दिया है केंद्र की भाजपा सरकार परियटन से जुड़े अईतिहासिक स्थानों के विकास के लिए नया अभियान शुरू करने जा रही है असम में नौर्थ इस्ट में तो इसके लिए भरपूर संबावना है इसलिए भाजपा सरकार नौर्थ इसके विकास पर विशेश जोर दे रही है साथियों बीते दस वर्षों से नौर्थ इस्ट में रिकॉर्ड संख्या में टुरिस्ट आए है आखिर ऐसे कैसे हुआ परियटन के केंद्र नौर्थ इसके खुपसुरत इलाके तो पहले भी यहां थे लेकिन तब इतने टुरिस्ट यहां नहीं आते थे हिंसा के बीच साजन सौसाजरों के अबाव के बीच सुविधाओं की कमी के बीच आखिर कौन यहां आना पसंद करता आप भी जानते हैं कि दज साल पहले असम समेख पूरे नौर्थ इस्ट में क्या स्तिती थी पूरे नौर्थ इस्ट में रेल यात्रा और हवाय यात्रा बहुत ही सिमित थी सडके संक्री भी थी और खराब भी थी एक राज्य से दूसरे राज्य में आना जाना तो छोड़िये एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने में भी कई कई गंटे लगी जाते थे इन सारी परिस्थितियों को आज भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने NDA सरकार ने बदला है साथियों पिछले दस वरसों में हमारी सरकार ने हाँ विकास पर होने वाले खर्च को चार गुना बढ़ाया है 2014 के बाद रेलवेट ट्रेक की लंबाई उननी सो किलोमिटर से जादा बढ़ाई गई 2014 से पहले की तुलना में रेल बजेट करीब करीब 400 प्रतिशत बढ़ाया गया है और तब तो पुद्रान मंत्री आपके आस्वाम से चुदे के जाते थे उससे ज़्यादा काम यह आपका साथि कर रहा है 2014 तक यहाँ सिर्फ दस हजार किलोमेटर नेशनल हाईवे हुआ करते थे पिछले दस वर्सों में हमने छे हजार किलोमेटर के नए नेशनल हाईवे बनाए है आज दो और नई सड़क परियोजनाओं का उदगाटन हुआ है इससे अब इचान अगर तक कनेक्टिविटी और बहतर होगी आप सभी लोगों की मुश्किले और कम होगी साथियों आज पूरा देश कह रहा है कि मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी मैंने गरीबों को महिलाओं को युवाओं और किसान को मुल सुविधा देने की गारंटी दी है आज इन में से अधित्तर गारंटी पूरी हो रही है हमने विक्सित भारत संकल भी आत्रा के दौरान भी देखा है जो भी सरकारी योजनाओं से बंचित थे उन तक पहुँचने के लिए मोदी की गारंटी वाली गाड़ी पहुँची है पूरे देश में करीब परीब बीस करोड लोग सीधे तोर पर विक्सित भारत संकल भी आत्रा में शामिल हुए है बड़ी संख्या में असम के लोगों को भी इस यात्रा का लाब मिला है साथियों भाजपा की डबल इंजिन सरकार हर लाभारती तक पहुँचने के लिए प्रतिबद्ध है हमारा लक्ष हर नागरिक का जिवन आसान बनाने का है यही फोकस तीन दिन पहले जो बजेट आया है उसमें भी दिखता है बजेट में सरकार ने इंफ्रास्टेक्टर पर ग्यारा लाग करोड रुपिये खर्च करने का संकल्प लिया है यह कितनी बड़ी रासी है इसका अनुमान एक और आकड़े से लगाया जा सकता है 2014 से पहले के 10 वर्सों में यह आकड़ा याद रखना मेरे आसाम के भाई बेन 2014 के पहले 10 वर्सों में कुल 12 लाग करोड रुपिये इंफ्रास्टेक्टर का बजेट रहा 10 साल में 12 लाग करोड यानि जितना पहले की केंदर सरकार ने अपने 10 साल में खर्च किया था करीब करीब उतनी राशी हमारी सरकार अगले एक साल में खर्च करने जा रही है आप कलपना कर सकते हैं कि देश में कितने बड़े पैमाने पर निर्मान कारिय होने जा रहा है और जब इतनी बड़ी राशी निर्मान कारियों में लगती है तो नए रोजगार बनते हैं उद्योगों को नई गती मिलती है साथियों इस बजेट में एक और बहुत बड़ी योजना की गोशना हुई है बीते दस वरसों में हमने हर गर तक बिजली पहुंचाने का बियान चलाया अब हम बिजली का बिल आसाम के भाईयों बेनों और देशवाजी भी मैं बहुत महत्वपन काम आपके सामने रख रहा हूँ अब बिजली का बिल भी जीरो करने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं बज़ेट में सरकार ने रूप टॉप सोलर की बहुत बड़ी योजना का एलान किया है इस योजना के तहट प्रारंब में एक करोड परिवारों को सोलर रूप टॉप लगाने के लिए सरकार मदद करेगी इससे उनका बिजली का बिल भी जीरो होगा और साथी सामान्य परिवार अपने घर पर बिजली पैदा करके बिजली बेच करके कमाई भी करेगा साथियों मैंने देश की दो करोड बहनों को लखपती बनाने की गारंटी दी थी बीते वर्षों में जब मैंने हिसाब किताब लगाना शुरू किया तो मुझे प्रात्मिक जो जानकारी मिली है अब तक हम एक करोड बहने लगपती दीदी बन चुकी है हमारे देश में सेल्फ हेल्फ गृप में काम करने वाली एक करोड बहने जब लगपती दीदी बनती है तो नीचे धर्ती कितनी बदल जाती है दोस्तों अब इस बजेक में हमने लगपती दीदी बनाने के लक्ष को और बढ़ा दिया है अब दो करोड के बजाए तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाये जाएगा इसका लाप असम की मेरी हजारों लाखों बहनों को भी जरूर होने वाला है यहां स्वयम सहायता समू से जुड़ी सभी बहनों के लिए अवसर ही अवसर आने वाले हैं और इतनी बड़ी माताए बहने यहाई है जरूर समें भी मेरी लगपती दीदी आई ही होगी हमारी सरकार इस बजेट में आंगनवाडी और आशा बहनों को भी अब आईश्मान योजना के दाएरे में ले आई है इससे उन्हें भी अब पांच लाख उपिया तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिल गई है जब बहनों बेटियों का जीवन आसान बनाने वाली सरकार हो संवेदन सिल्टा से काम होता है भाई और बहनों मोदी जो गारंटे देता है ना उसे पूरा करने के लिए दिन राप एक करने का होसला भी रखता है इसलिए आज नौर्थ इसको मोदी की गारंटी पर भरोसा है आज असन में देखिए सालों साल से जो इलाके शांत थे वहाँ अब स्थाई शांती स्थाफित हो रही है राज्यों के बीच सीमा विवाद हल हो रहे हैं बाजपात सरकार बनने के बाद यहां दस से जादा बड़े शांती समझोते हुए है पिछले कुछ वर्षों में नौर्थ इस्ट में हजारों युवाओं ने हिंसा का रास्ता छोड़कर विकास का रास्ता चुना है मैंने कई वर्षों तक आसाम में मेरी पार्टी के संगठन का काम किया है मैं यहां हर इलाके में घुमा हुए इंसान और मुझे आद है कि रोड ब्लोक के कारकम, मंद्र के कारकम और गोहाटी तक के अंदर मम ब्लास की घट्राएं मैं अपने आखों से देखता था आज वो भुद्धकाल बनता चला गया है दोस्तों लोग शांती से जी रहें असम के साथ हजार से जादा नौजवानों ने भी हतियार छोड़े हैं देश के विकास में कंदे से कंदा मिला कर चलने का संकल्प लिया है कई जिलों में आस्पा हटाया गया है जो खेत्र हिंसा प्रभावित रहें आज वो अपनी आकांग छाओं के अनुसार अपना विकास कर रहे हैं और सरकार उनकी पूरी मदद कर रही है साथ क्यों छोटे लक्ष रखकर कोई भी देश कोई राज्य तेज विकास नहीं कर सकता पहले की सरकारें ना बड़े लक्ष तै करती थी और ना ही अपने लक्षों को प्राप्त करने के लिए उतनी मेहनत करती थी हमने पहले की सरकारों की सोच को भी बदल दिया है मैं नौर्टिस्ट को उसी तरफ विक्सित होते देख रहा हूँ जैसा पुरवी एशिया को दुनिया देखती है आज नौर्टिस्ट होते विए दक्षिड एशिया और पुरवी एशिया की कनेक्टिविटे का विस्तार हो रहा है आज यहां साउथ एशिया सब्रिजनल इकनामिक कॉर्परिश्न उसके कोपरेशन के तहट भी अनेक सड़कों को अपडेड करने का काम शुरू हुआ है अब कलपरा कीजिए जब कनेक्टिविटी के ऐसे सभी प्रोजेक्ट पुरे हुँगे तो हिस्सा व्यापार कारोबार का कित्रा बड़ा केंदर बनेगा मैं जानता हूँ कि असम के नौर्थ इसके हर युवा का भी यही सपना है कि वो भी पुर्वी एश्या जैसा विकास यहाँ देखे मैं असम के नौर्थ इसके हर युवा को बताना चाहता हूँ मेरे युवा साथियो आपका सपना आपका सपना मोदी का संकल्प है और आपके सपने पुरे हो इसके लिए मोदी अपनी तरफ से कोई कसर बाकी नहीं छोड़ेगा और ये मोदी की गरण्टी है भाई और बहनों ये जो भी काम आज हो रहे है इनका एक ही लक्ष है लक्ष है भारत और भारतियों का सुखी और सम्रद जीवन लक्ष है भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का लक्ष है ट्वेंटी फोटी सेवन तक भारत को विक्षिद रास्त बनाने का इसमें असम की नौर्थिस की बहुत बड़ी भूमी का है एक बार फिर आप सभी को इन विकास परियोजना की बहुत बहुत बदाई और अब तो मा कामाख्या के आशिरवाद बहुत बढ़ने वाले है बहुत बढ़ने वाले है और इसलिए मैं भग्य दिव्य साम की तस्वीर साकार होती देख रहा हूं साथ की आपके सपने पूरे होंगे यह हम अपनी आँखों से देखेंगे मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद दोना हाथ उपर करके मेरे साथ बोलिये भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद महोदे, आपके उत्साहवर्धक आशिरवचनों के लिए हम आपको कोटी-कोटी प्रणाम करते हैं गुलाप चन कटारिया जी मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंता बिश्वा सर्मा जी मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी सर्बारन सोनवाल जी रामेश्वर तेली जी असम सरकार के मंत्री साउसाथ और विधाय गान विभिन्न काउंसिल के प्रमोक और मेरे प्यारे भाई और बहनो आपना लोग होकोलो के मुरे अंत्री घुबेशा ग्यापोन करे लो आज मुझे एक बार फिर मा कामा ख्या के आसिरवाद से असम के विकाद से जुड़े प्रोजेक्स आपको सौपने का सौभाग्य मिला है फोड़ी देर पहले यहाँ ग्याजा हजार करोड रुपियों के प्रोजेक्स का सलान्यास और लोकारपन हुआ है यह सारे प्रोजेक्स असम और नौर्थ इसके साथ ही दक्षीन एशिया के दूसरे देशों के साथ इस शेत्र की कनेक्टिविटी को और मजबूत करेंगे यह प्रोजेक्स असम में टुरिजम सेक्टर में नए रोजगार पैदा करेंगे और स्पोर्टिंग टैलेंट को भी नए आउसर देंगे यह मेडिकल एजुकेशन और हेल्थ केर सेक्टर में भी रूप में भी असम की भुमिका का विस्तार करेंगे मैं असम के नौर्थ इस्ट के अपने सभी परिवार जनों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हैं मैं कल शाम को यहां आया जिस प्रकार से गोहाटी के लोगों ने रोड पर आकर के स्वागत सम्मान किया अबाल वृद्ध सभी हमें आशिरवाद दे रहे थे मैं आप सब करदय से आभार व्यक्तर करता हूँ मैंने टीवी पर देखा कि आप लोगों ने लाखों दीप जलाए आपका ये प्यार आपका ये अपना पन ये मेरी बहुत बड़ी अमानत है ये आपका अस्ने आपके अशिरवाद मुझे निरंतर उर्जा देते रहते हैं मैं जितना आप सब का अभार व्यक्तर करू उतना कम है बाई और बहनों बिते कुछ दिनों में मुझे देश के अनेक तिर्थों की आत्रा करने का उसर मिला है अयोध्या में भव्य आयोजन के बाद मैं अब यहां मा कामाख्या के द्वार पर आया हूँ आज मुझे यहां मा कामाख्या दिव्या लोग पर योजना का सिलान्यास करने का सौभागे प्राप्त हुआ इस दिव्या लोग की जो कल्पना की गई है मुझे इसके बारे में विस्तार थे बताया गया है जब यह बन कर पुरा होगा तो यह देश और दुनिया भर से आने वाले मा के भक्तों को असीम आनंद से भर देगा मा कामाख्या दिव्या लोग परियोजना के पुरा होने के बाद हर साल और ज़्यादा स्रद्धानु यहाँ आकर दर्शन कर सकेंगे और मैं देख रहा हूँ कि मा कामाख्या के दर्शन के संख्या जितनी ज़्यादा बढ़ेगी उतना ही पूरे नौर्थिश में यह टूरिजम का प्रवेश द्वार बन जाएगा जो भी यहाँ आएगा पूरे नौर्थिश के टूरिजम के और बढ़ेगा एक प्रकार से यह उसका प्रवेश द्वार बन जाने वाला है इतना बड़ा काम इस दिव्य लोग के साथ जुड़ा हुआ है मैं हिम्मता जी और उनकी सरकार की इस सांदार प्रोजेक के लिए सराना करता हूँ साथियों हमारे तीर्थ हमारे मंदीर हमारी आस्ता के स्थान यह सिर्फ दर्सन करने की ही स्थली है ऐसा नहीं है यह हजारों वर्षों की हमारी सब्यता की यात्रा की अमीट निशानिया है भारत ने हर संकट का सामना करते हुए कैसे खुद को अटल रखा यह उसकी साक्षी है हमने देखा है कि एक समय में जो सब्यताएं बहुत समुर्द हुआ करती थी आज उनके खंडहर ही बचे हैं दुर्भाग्य से आजादी के बाद जिनोंने लंबे समय तक देश में सरकारे चलाई वो भी आस्ता के इन पवित्र स्थानों का महत्व समझ नहीं पाए उन्होंने राजनीति इगलाब के लिए अपनी ही संस्क्रिती अपने ही अतीत पर शर्मिन्दा होने का एक ट्रेंड बना दिया था कोई भी देश अपने अतीत को ऐसे मिटा कर ऐसे भुला कर अपनी जड़ों को काट कर कभी विख्षित नहीं हो सकता मुझे संतोज है कि बीते दस वर्षों में अब भारत में स्थीतियां बदल गई है भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने विकांस और विरासत को अपनी नीती का हिस्सा बनाया है इसका परणाम आज हम असम के अलग अलग कौनों में भी देख रहे हैं असम में आस्ता अध्यात्मा और इतिहास से जुड़े सभी स्थानों को आधुनिल सुविधाओं से जोड़ा जा रहा है विरासत को संजुने के इस अभ्यान के साथ ही विकांस का अभ्यान भी उतनी ही तेजी से चल रहा है बीते दस वर्सों को देखो तो हमने देश में रिकॉर्ड संख्या में कॉलेज बनाये हैं युनिवर्सिटीज बनाये हैं पहले बड़े संस्तान सिर्फ बड़े शहरों में ही होते थे हमने IIT, IIM, IIM जैसे संस्तानों को उसका नेटवर्क पूरे देश में फैलाया है बीते दस वर्सों के दोरान देश में मेडिकल कॉलेज की संख्या करीब करीब दबल हो है असम में भी भाजपा सरकार से पहले छे मेडिकल कॉलेज थे आज बारा मेडिकल कॉलेज है असमाच नौर्थ इस्ट में कैंसर के इलाज का एक बहुत बड़ा केंद्र बन रहा है साथियों देश वासियों का जीवन आसान हो यह हमारी सरकार की प्रात्थिकता रही है हमने चार करोड़ से अधिक गरीब परिवारों के पक्के घर बनाए है हमने घर घर पानी घर घर बिजली पहुंचाने का अभियान भी चलाया है उजवला योजना ने आज असम की लाखों बहनों बेटियों को दुएं से मुक्ति दी है स्वच्छ भारत अभियान के तहट बने सौचाने उन्हे असम की लाखों बहनों बेटियों की गरीमा की रक्षा की है साथियों विकास और विरासत पर हमारे इस फोकस का सीधा राब देश के नौजवानों को हुआ है आज देश में परियटान और तिर्थ यास्रा को लेकर उत्सा बढ़ रहा है काशी कोरिडोर बनने के बाद वहां रिकॉर्ड संख्या में स्रद्धालू पहुंत रहे है बिते एक वर्ष में साड़े आठ करोड लोग काशी गए पाँच करोड से अधिक लोगों ने उज्जेन में महाकाल महा लोग के दर्शन किये उन्निस लाग से अधिक लोगों ने केदार धाम की यात्रा किये अयोध्या धाम में प्राण प्रतिष्टा को अभी कुछी दिन हुए है बारा दिन में ही अयोध्या में चोबीस लाग से जादा लोग दर्शन कर चुके हैं मा कामा क्या दिव्य लोग बनने के बाद यहां भी हम ऐसा ही द्रश्य देखने वाले है साथियों जब तीर से यात्री आते हैं स्रद्धनु आते हैं तब गरीब से गरीब भी कमाता है रिक्से वाले हो, टैक्सी वाले हो, होटेल वाले हो, रेडी पट्री वाले हो, सभी की आमजनी बढ़ती है इसलिए इस वर्ष के बजेट में भी अमने परियटन पर बहुत बल दिया है केंद्र की भाजपा सरकार परियटन से जुड़े आतिहासिक स्थानों के विकास के लिए नया अभियान शुरू करने जा रही है असम में नौर्थ इसमें तो इसके लिए भरपूर संबावनाए हैं इसलिए भाजपा सरकार नौर्थ इसके विकास पर विशेज जोर दे रही है साथियों बीते दस वर्षों से दौर्थ इसमें रिकॉर्ड संख्या में टुरिस्ट आये हैं आखिर ऐसे कैसे हुआ परियटन के केंद्रा नौर्थ इसके खुपसुरत इलाके तो पहले भी यहां थे लेकिन तब इतने टुरिस्ट यहां नहीं आते थे हिंसा के बीच साजन संसाजरों के अभाव के बीच सुविधाओं की कमी के बीच आखिर कौन यहां आना पसंद करता आप भी जानते हैं कि दस साल पहले असम समेट पूरे नौर्थिस्ट में क्या स्थिती थी पूरे नौर्थिस्ट में रेल यात्रा और हवा यात्रा बहुत ही सिमित थी सडके संक्री भी थी और खराब भी थी एक राज्य से दूसरे राज्य में आना जाना तो छोड़िये एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने में भी कई कई गंटे लग जाते थे इन सारी परिस्टियों का आज भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने एंडिये सरकार ने बदला है साथियों पिछले दस वर्सों में हमारी सरकार ने हाँ विकास पर होने वाले खर्च को चार गुना बढ़ाया है 2014 के बाद रेलवेड ट्रेक की लंबाई 1900 किलोमिटर से ज़्यादा बढ़ाई गई 2014 से पहले की तुलना में रेल बजेट करीब करीब 400 प्रतिशद बढ़ाया गया है और तब तो पुद्रान मंत्री आपके आस्वाम से चुद्र के जाते थे उससे ज़्यादा काम यह आपका साथी कर रहा है 2014 तक इहां सिर्फ 10,000 किलोमिटर नेशनल हाईवे हुआ करते थे पिछले दस वर्सों में हमने आप सभी लोगों की मुश्किले और कम होगी साथियों आज पूरा देश कह रहा है कि मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी मैंने गरीबों को महिलाओं को युवा और किसान को मुल्द सुविधा देने की गारंटी दी है आज इन में से अधित्तर गारंटी यान पूरी हो रही है हमने विक्सित भारत संकल भी आत्रा के दौरान भी देखा है जो भी सरकारी योजनाओं से बंचित थे उन तक पहुंचने के लिए मोदी की गारंटी वाली गारंटी पहुंची है पूरे देश में करीब-करीब बीस करोड लोग सीधे तोर पर विक्सित भारत संकल भी आत्रा में शामिल हुए है बड़ी संख्या में असम के लोगों को भी इस यात्रा का लाब मिला है साथियों भाजपा की डबल इंजिन सरकार हर लाभारती तक पहुंचने के लिए प्रतिबद्ध है हमारा लक्ष हर नागरिक का जिवन आसान बनाने का है यही फोकस तीन दिन पहले जो बजेट आया है उसमें भी दिखता है बजेट में सरकार ने इंफ्रास्टर पर ग्यारा लाग करोड रुपिये खर्च करने का संकल पलिया है यह कितनी बड़ी रासी है इसका अनुमान एक और आकड़े से लगाया जा सकता है 2014 से पहले के 10 वर्षों में यह आकड़ा याद रखना मेरे आसाम के भाई बेन 2014 के पहले 10 वर्षों में कुल 12 लाग करोड रुपिये इंफ्रास्टर का बजेट रहा 10 साल में 12 लाग करोड यानि जितना पहले की केंदर सरकार ने अपने 10 साल में खर्च किया था करीब करीब उतनी राशी हमारी सरकार अगले एक साल में खर्च करने जा रही है आप कल्पना कर सकते हैं कि देश में कितने बड़े पैमाने पर निर्मान कारिय होने जा रहा है और जब इतनी बड़ी राशी निर्मान कारियों में लगती है तो नए रोजगार बनते हैं उद्ध्योगों को नई गती मिलती है साथियों इस बजेट में एक और बहुत बड़ी योजना की गोशना हुई है बीते दस वर्सों में हमने हर गर तक बिजली पहुंचाने का बियान चलाया अब हम बिजली का बियल आसाम के भाईयों बेनों और देशवाजी भी मैं बहुत महत्पण काम आपके सामने रख रहा हूँ अब बिजली का बियल भी जीरों करने के लिए हम आगे बढ़ रहे बजेट में सरकार ने रूप टॉप सोलर की बहुत बड़ी योजना का एलान किया है इस योजना के तहट प्रारंब में एक करोड परिवारों को सोलर रूप टॉप लगाने के लिए सरकार मदद करेगी इससे उनका बिजली का बिल भी जीरों होगा और साथ ही सामान्य परिवार अपने घर पर बिजली पैदा करके बिजली बेच करके कमाई भी करेगा साथियों मैंने देश की दो करोड बहनों को लखपती बनाने की गारंटी दी थी बीते वर्षों में जब मैंने हिसाब किताब लगाना शुरू किया तो मुझे प्रात्विक जो जानकारी मिली है अब तक हम एक करोड बहने लगपती दीदी बन चुकी है हमारे देश में सेल्फ हेल्फ गुरूप में काम करने वाली एक करोड बहने जब लगपती दीदी बनती है ने तो नीचे धर्ती कितनी बदल जाती है दोस्तों अब इस बजेट में हमने लगपती दीदी बनाने के लक्ष को और बढ़ा दिया है अब दो करोड के बजाए तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाये जाएगा इसका लाप असम की मेरी हजारों लाखों बेहनों को भी जरूर होने वाला है यहां स्वयम सहायता समू से जुड़ी सभी बहनों के लिए अवसर ही अवसर आने वाले हैं और इतनी बड़ी माताए बहने यहाई है जरूर समय भी मेरी लगपती दीदी आई ही होगी हमारी सरकार इस बजेट में आंगनवाडी और आशा बहनों को भी अब आईश्वान योजना के दाएरे में ले आई है इससे उन्हें भी अब पांच लाख उपिया तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिल गई है जब बहनों बेटियों का जीवन आसान बनाने वाली सरकार हो समवेदन सिल्टा से काम होता है भाई और बहनों मोदी जो गारंटिद देता है ना उसे पूरा करने के लिए दिन राप एक करने का होसला भी रखता है इसलिए आज नौर्थ इसको मोदी की गारंटी पर भरोसा है आज असन में देखिए सालों साल से जो इलाके शांत थे वहाँ अब स्थाई शांती स्थाफित हो रही है राज्यों के बीच सीमा विवाद हल हो रहे हैं बाजपात सरकार बनने के बाद यहां दस से जादा बड़े शांती समझोते हुए है पिछले कुछ वर्षों में नौर्थ इस्ट में हजारों युवाओं ने हिंसा का रास्ता छोड़कर विकास का रास्ता चुना है मैंने कई वर्षों तक आसाम में मेरी पार्टी के संगठन का काम किया है मैं यहां हर इलाके में घुमा हुए इंसान